हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नई वीडियो में। Recruitment आ रही है दोस्तों SBI की तरफ से। पिछले साल की तरह इस साल भी SBI ने जो है वो Apprenticeship की व्यवस्था की है। अगर आप फ्रेशर्स हैं और अभी तक आपने किसी भी तरह का जॉब एक्सपीरियंस नहीं लिया है, आपने किसी तरह की Apprenticeship नहीं करी है, तो आपके पास मौका है SBI में Apprenticeship करने का। यानी कि ट्रेनिंग के साथ साथ आपको स्टाइपेंड भी State Bank Of India की तरफ से दिया जाएगा। किसी भी डिसिप्लिन में आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। जिस भी स्टेट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस स्टेट का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। टोटल वैकेंसी जो है वो सिक्स थाउजेंड से ज़्यादा की है, तो अगर आप एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर आवेदन कीजिएगा। अगर आप फ्रेशर हैं तो एक साल का ट्रेनिंग पीरियड रहेगा और एक साल के अंदर ही आपको जो है ये जॉब छोड़ना पड़ेगा। यानी कि जैसे एक साल कंप्लीट कर जाएंगे तो आपको जॉब छोड़ना पड़ेगा, परमानेंट जॉब ये नहीं है। तो डिटेल में बात करेंगे इसके eligibility criteria के बारे में, Selection Process के बारे में, कौन-कौन एलिजिबल है, कैसे आपको अप्लाई करना है, सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो छः सात से आवेदन शुरू हो चुके हैं। जब आप ये वीडियो देख रहे हैं आवेदन शुरू है, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन चलेंगे। लास्ट डेट छब्बीस सात रखी गई है। बीस दिन का टाइम है, बीस दिन के अंदर ही आपको अप्लाई जो है वो करना पड़ेगा ऑनलाइन मोड से। अगर बात करें दोस्तों स्टेट वाइज वैकेंसीज की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक स्टेट के लिए जो है वो वैकेंसीज है। टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं किसी में आठ सौ है, सात सौ है, चार सौ है, दो सौ है, उसके अलावा किसी में एक सौ पच्चीस है। हर एक स्टेट में Recruitment है। आपका कोई भी सिटी है, आपकी अपनी सिटी में बहुत सारी Recruitment होगी जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ऑल ओवर इंडिया से। उसके अलावा दोस्तों बात करें एज लिमिट की, तो बीस साल मिनिमम एज का क्राइटेरिया रखा गया है। मैक्सिमम एज लिमिट अट्ठाईस साल होनी चाहिए इकतीस दस दो हज़ार बीस तक। बाकी age relaxation as per government rule रहेगी जैसा कि पहले रहती आई है। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो आपने ग्रेजुएशन कर रखा है किसी भी डिसिप्लिन में, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इकतीस दस दो हज़ार बीस तक जो है आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो ग्रेजुएशन होनी चाहिए। फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ तक आपको स्टाइपेंड मिलेगा एक साल के लिए, यानी कि पर मंथ जो है आपको फिफ्टीन थाउजेंड मिलने वाला है और ये परमानेंट जॉब नहीं है। उसके अलावा किसी भी तरह के जो बाकी अलाउंस होते हैं, बेनिफिट्स होते हैं जो बाकी SBI के एम्प्लॉयज़ को मिलते हैं, वो आपको नहीं मिलेंगे। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है Selection Process की बात करें तो रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद लोकल लैंग्वेज का आपका टेस्ट लिया जाएगा जिस भी स्टेट के लिए आप अप्लाई करते हैं। अगर बात करें ऑनलाइन रिटन टेस्ट की, तो यहाँ पे जनरल फाइनेंस अवेयरनेस, उसके अलावा जो है वो general English, quantitative aptitude, reasoning ability, computer aptitude, ये सारी चीज़ें आएंगी। हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन होंगे।
उसके अलावा जो है वो एक घंटे का टाइम आपको मिलेगा। फिफ्टीन फिफ्टीन मिनट के ये चार सेक्शन रहने वाले हैं। हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों भाषाओं में ये एग्ज़ाम जो है आपका लिया जाएगा और हो सकता है आपकी अपनी सिटी में ही एग्ज़ाम हो और नेगेटिव मार्किंग ज़रूर होने वाली है क्योंकि ये बैंकिंग का एग्ज़ाम है। एप्लीकेशन फ़ीस भी दोस्तों रखी गई है, तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है जनरल, ओबीसी और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए। बाकी एस सी, एस टी और फिजिकली हैंडीकैप्ड लोगों के लिए किसी भी तरह की फ़ीस का क्राइटेरिया नहीं रखा गया, वो बिना फ़ीस के अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया कि पहले से अगर आपने Apprenticeship कर रखी है तो आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है, चाहे कहीं से भी करी है। उसके अलावा अगर आपके पास जॉब एक्सपीरियंस है एक से ज़्यादा साल का तो भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बात करें कि अप्लाई कैसे करना है, इसी नोटिफिकेशन में डिटेल वाइज सारी चीज़ें बताई गई हैं कैसे आपको अप्लाई करना है, लेकिन अलग से लिंक आपको डायरेक्ट मिल जाएगा हमारी जो है वो डिस्क्रिप्शन में, वो हमारी वेबसाइट पर ले जाएगा और वेबसाइट पर सारी जानकारी आप रीड करिए और उसके बाद इंपॉर्टेंट लिंक्स पर क्लिक करके आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। और अगर, अ, जो है आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं कि कैसे आपको अप्लाई करना है अपने फ़ोन से, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं आपको जो है वो अप्लाई करके बता दूंगा। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी official notification में, रीड करना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके कर सकते हैं। बढ़िया रिक्रूटमेंट है, अगर आप फ्रेशर हैं, घर पे बैठे हैं तो पिछले साल की तरह इस साल भी जो है आपको मौका मिल रहा है। पिछले साल अगर आप छूट गए हैं, आपसे नहीं अप्लाई कर पाए हैं आप, तो आप इस साल जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। So thank you very much once again, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।